हलो गाईज आप सभी को नमस्कार मैं नाम सतीश कुमार गाईज आज हमें उत्राखंड में और उत्राखेट जो एक पावन धरती यहाँ पर जो है कि रिसी केस में हम अभी उत्राखंड के में जो है रिसी केस में आए वे हैं दो दिन का ट्रीप था यहाँ पर हम घुमने के ल लेकिन क्या आपको पता है कि देखने के वज़े से भी करेंट लगता है मनसिक समस्याहएं कि लोगों को क्या होता है कि डॉग को देख लिए तो करेंट लगने लगता है भागने लगते हैं रास्ता बदल लेते हैं और किसी को मंदीर से करेंट लगने लगता है, किसी को जो है की मतलब भगवान के बारे फोटो देखते हैं, उनको करेंट लगता है, तरह तरह के विचारे चलने लगता है, together so current लगने का बात कर रहे हैं अज इस स्वहाना मोcem में देख रहे हैं पहारों की बीच में हम भी यहांपर पर जो है की रूम लेकर के यहां पर अभी हम लोग आए वे हैं और यहां पर देखते हैं 4 तरफ पहारी पहार है और उस बीच में जो है को गंदगी को लेक्रें जो बातरोम जाते हैं तो हाथ धोने को लिए के किसी को पोटी को लेकर एक काइयरेंट लगता है 걸 व हम क्या कर रहे हैं कि यह की और आप सेग है कि मतलब शुल रखा और आपशन का रहा अनども यहां तो देखने चिंता नेगेटिविटी होने लगती है तो मतलब क्या है इसकी कारेंट लगता है मेरा में समझाने का है कि कारेंट लगता है उसकारेंट जो किसी को हो सकता है काउंटिंग से भी पैसा देखने के नाम गिनने के नाम से उसको कारेंट लगने लगता है तो इस तरह का किसी को कि कि बी जानवार से कायरेंट लग सकता है कि ईसको डाई किसी को चिपकिली से क्यिंद लग सकता है गॉजव Sp accessories आइगा तो यह и कि निकाला आ जाएven आप लोग जितने भी लोग हमें की फौन करते हैं बहुत हीокой आप लोग को जो है사ilah करना की हम तहये दिल से निकल रहे हैं बहुत लोग जो है ना मेरा वीडियो देख करके एक लेडिज का फ़ोन आया था कि वह एक दिन में religious society से बहार निकली थी अब जो है कि क्या उनको समझ में आया मेरा वीडियो से इसके लिए हम बहुत-बहुत थैंक्यू हैं जो है कि बहुत-बहुत धन्यवाद हैं कि एक दिन भी लोग हैं बैठेवे जितने लोग भी जो है कि परेशान है मादसी क्समस्या से एक बात ध्यान रखिएगा कि हाँ इस बिमारी से बाहर निकला जा सकता है निकला जा सकता है ये मेरा बात ध्यान में रखिएगा बसरते चाहिए प्रैक्टेस समझ अंडरस्टेंडिंग करना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, guys. तब बाहर निकल सकते हैं. नहीं तो बाहर नहीं निकल सकते हैं. निकलने के लिए आपको थोड़ा patience रखना होगा. जरूर निकलेंगे, guys. फरोसा रखिए अपने उपर. चलिए बात करते हैं कि यह जो current जो लगता है गाईज इस current को जो है ने मतलब जो मन के ओपर pressure बने लगता है current को discharge किया जए कैसी है कि current को discharge किया जए जिससे कि देखने के बाद current न लगे जिस वस्तू से भी जिस चीज से भी जिस situation से भी आकर आपको current लग रहा है उस current को जो है कि वह ऐसा क्या हो कि current लगे ही नहीं देखने के बाद जो है कि चिंता डर घबरहाट हो ही नहीं वो कैसे होगा गाईज उसको वो कैसे होगा वो जानते हैं अब जानते है current बढ़ा है कैसे देखिए दोस्तो आपने जो है कि अगर जो है कि दो चीज जरूर किये हुए, मतलब कि वो चीज को जो है कि मतलब देखते हैं भागते हैं उससे, इससे क्या होता है करेंट बढ़ जाता है, घटने के बजे, आप जो देखते हैं जैसे कि मानले किसी को कोई जानवर से डर लगता है, अब जैसे ही वो जानवर सामने आया, तो वो क्या कि उससे भागने लगे, और आस्ता चेंज करने लगे, मतलब वो जो है कि मतलब उससे बचने लगे, अब क्या हुआ है, कि कारेंट का जो है कि हमारा माइंड का मेकेनिजम है, कि वो जो है कि कारेंट जो है कि आपका बढ़ने लगता है, आप जो जितना भागते हैं जितना भगते हैं तो आपका mind डरने लगता है वो जो है की पहसान होए लगता है इसलिए आप गाईज हम बताना चाहते हैं कि आपने जितना आज तक बागे है जूसी से तो आपका current बढ़ता चले गिया है और इसी कारण से ये current जो है आज भी अगर लाइफ में अगर आप जो कि उससे अगर भाग रहें तो आपका कारेंट बढ़ने वाला है गाईज समझ में आ रही है तो आप कॉमेंट करके बताईए कि हाँ समझ में आ रही है क्या कि कोई भी चीज़ से आज आप पिछे भागेंगे आपका माइंड एक दिन के बाद उससे जो है कि बहुतो दूर भागने लगेगा यह माइंड जोimaan कहता है कि हमको कुछ भी नहीं पता है आप क्या कर रहे हैं क्या जो है कि माइनेता है मान रहे हैं हम उस चीज के बाद उस चीज को फलो करना चालू कर देंगे गाईज क्योंकि आपने सैकिल चलाना एक दिन में नहीं सीखाए गाईज जब भी आप सैकिल चला रहे थे तो धिरे-धिरे देखने लगा आपका ब्रेंड देख रहा है आप अपने आखों से देख रहे हैं इसका मतलब यह नहीं ब्रेंड आपका सीख रहा होता है कि मतलब कि देखते हैं कि यह बंदा क्या कर रहा है मेरे साथ मेरे मेरा सरीर का क्या यूज कर वा रहा है आप कभी cycle चलाए होँगे, बाइक चलाते हुए, कहीं भी चले जाते हैं, अभी क्या होता है, आपका mind use करता है, कहता है एक दिन हम use करेंगे पहले हमको तु सिखाओ, यह mind कहता है हमको सिखाओ, तब हम जो है कि एक दिन हम आपका जो है कि हम अपने आप करने लगेंगे गाई जी तो उसी तरह से आप जिस चीस से भी आज भाग रहे हैं जिस चीस से भी आपको डर लग रहा है जिस चीस से भी आपको कारेंट लग रहा है मतलब क्या है कि आपने उस चीस से जो है कि आपने डरा हुआ है पहले अपने आप मे किसी दूसरे चीज़ में बदलाब लाने की जवरत नहीं है गाईज, खूद में बदलाब लाएंगे, तब ही जाके result आएगा गाईज, बहुत बड़ा result आएगा आपके life में, बस अपने उपर जो हैं बदलाब लाने का सुरुआत किजिए, क्या करना है गाईज, जिस जिस से भी आप भागने, avoid कर रहे हैं, मतलब आपको डर लग रहा है, मतलब पहले मानिए कि हम ने जो है कि इससे भागना चालू कियो है, उसके बारे में गलत धारनाय बनाये हुए, उसके बारे में जो है negative belief बनाये हुए, जिसके कारण से क्या हो रहा है कि आपको जो है कि अभी आप का mind आपको डरा रहा है guys, और भी देखिये आपको डर लग रहा है, दूसरा person को इससे डर नहीँ लगरा है, क्यों नहीँ डर लग रहा है? क्योंकि। इसके बारे में वह धारना नहीं बनाए हुए है तो यही चीज है, तो गाईज मेरा कहने का मकसद क्या है कि current को जो है कि अभी जो आप जो है कि उससे भागने लगते हैं और जो है कि मतलब उससे पीछाँ छोड़ाना चाहते हैं, इसलिए आपका जो है ने बीमारी बढ़ रही है, तो करना क्या है गाईज, इस current को discharge करने के ल पर भी नहीं रहें किसी को भगवान से रिटेस्ट सा आम आदमें अराम जाते हैं भगवान के पास परणाम करके चले आते हैं लेकिन बहुत लोग भगवान को देखते हैं मन्यत का विचार चालू फिर उसके बाद जो हैं कि तरह तरह का डर उनको प्रेसान करने लगता है हमारे माइड में वुछार आई हमारे माइड में मतलब क्या लिए मतलब आपने माइड को ठीक करना है बघवान के में आपके अलग चीज है वह क्या सोच रहे हैं वह दुखाई उस चीज को फिस करेंगे तो तो होगा पहला पहला पैसेंस रखिएगा कि पहले जो हैं आप डर को दूर करने वाले हैं तो डर को दूर करेंगे थोड़ा दर साना होगा चिंता डर का डर चिंता-डरnew माइंड में एक डर बना हुआ है उस डर को तोरेंगे तो थोरा सा और भी आपको औहिनत लगाना होगा मतलब कि कोई भी काम भारी काम पहले हम्मत लगाना होते हैं यह भी काम आपकर अपकर बिलीफ सिस्टम बनाया उसससा बिलीफ सिस्टम को तोर है तब जा करके, इस current जो बता है, इस current जो मतलम एक जो यह current जो लगता है देखनी को वीसे, जो current लगता है वो चीज आपका ठीक हो गाएज यह चीज हम आपको बताना चाहते हैं गाएज कि आपको जितना भी आपको चिंता, डर, घबरहाट पेचेनी यह सब हो रहा है यह सिब जो है ना आपने जो है कि आप उससे भागे हुए हैं पीछे मतलब जो है कि बार-बार जो है कि जो चीज मन में आया कंपल्सन कर लो हाथ धोलो परनाम कर लो बार-बार वो चीज की है जिन के कारण से यह कारेंट आपका बारता चले गिया है बस इसको क्या करना है समझ के साथ जो है कि इसको जो है कि इसके साथ बने विराना है कि देखते हैं क्या होता है देखते हैं जो है कि मतलब क्या हो जाता है पर नहीं करते हैं देखते हैं क्या हो जाता है क्योंकि आप एक चुली भगवान को पर नाम किये तो हो ग होगे तो यहाँ पर देखिए पीछे में भी डॉग ईडारे हैं किसी किлам डॉग भी देख करके लग सकता है यह मतलब हम इसकारिए का मारे बॉर्ष काम कर रहा हम यहां पर बिडिय करें क्ला कर एक दाष्ट तो आज में आप लोगों के साथ वह ङो है कि बताए कि कैसे जो है कि आप यहाँ पर current को दूर कर सकते हैं क्युकि देखने के बता है जो यह current लगता है वो दूर कैसे होगा जब आप उससे जो है भागेंगे नहीं डड़ेंगे नहीं बारँ बार बार फेस करेंगे पैसेंज के साथ विश प्रैक्टिस बार-बार करेंगे तो आपका करेंट दूर होने लगाए गाईज तो आसा करते हैं कि आज का वीडियो जो है कि बहुत ही अच्छा लगा होगा थौशा लंबा वीडियो हो गया गाईज तो आप लोग जो हैं कि क्या-क्या वीडियो में अच्छा लगा, कॉमेंट करके बताईए, आसा करते हैं, उम्मिद करते हैं, यह वीडियो आपको बहुत ही दिल से छोगिया होगा, बहुत अच्छा लगा होगा वीडियो, आज इस नगरी को भी हम सलाम करते हैं, कि यहां देखने के लिए, सब्रूम में CB लगा हुआ है, यहां देखिए, वहां पर गारी भी चलती है, पहारों में घुमा घुमा ओर रोड राता है, तो गाईज, आज घुमने आये, यहां पर आये हुए हैं, ठीक है गाईज, थैंक्यू गाईज, विस्यू वैल्थ, बी हैपी, आप लोग इंजव गाईज, विस्यू वैल्थ, बी हपी